राजस्थान के भरतपूर जिले में अवैद खनन के खिलाफ 551 दिनों तक लगातार विरोध करने वाले संत विजय दास अब इस दुनिया में नहीं रहे 551 दिनों तक विरोध प्रदर्शन करने के बाद संत विजय दास ने खुद को आग लगा ली थी और राधे राधे कहकर दोड़ने लगे थे पुलिस जब तक उन्हें बचा पाती वो 80-30 तक जल चुगे थे दिल्ली के सब्दर जंग अस्पताल में उनका इलाध चल रहा था जहां उनकी मौत हो गई विजय दास की मौत के बाद राजस्थान की कॉंग्रिस सरकार गेरे में आ गई है दरसल भरतपुर जिले के डीग शेत्र में धार्मिक इलागे आदिबद्री धाम और कनकाचल में बड़े स्तर पर अवैद खनन चलता है इसी के विरोध में सादू संतों सालों से आंदोलन कर रहे हैं 20 जुलाई को बड़ी संख्या में सादू संत विरोध कर रहे थे इसी दोरान आंदोलन स्थल पर 65 साल के संत विरोध कर लिया पुलिस और मौके पर मौजूद बांकी के लोग उन्हें फॉरण कंबल से लपेट कर बचाने की कोशिश करने लगे लेकिन तब तक वह 80 पीस भी जल चुके थे संत विजेदास को पहले आरबीम अस्पताल में भरती करवाया गया लेकिन उनकी हालत बेहत गंभीर होने के कारण बाद में उन्हें जैपूर के SMS हस्पताल फिर दिल्ली के सफदर जंग अस्पताल में भरती करवाया गया भरतपूर SDM संजे गोईल ने बताया है कि पोस्ट मॉटम के बाद संत का पार्थिव शरीर बरसाना ले जाया जाएगा जहां उनका अंतिम संसकार होना है संतों का कहना है कि ये आंदोलन 16 जनवरी 2021 से लगातार कर रहा था हाला कि साल 2004 से ही साधू संत अवैद खनन को लेकर इस इलाके में विरोध कर रहे हैं इस दोरान प्रदेश के सो से ज्यादा विधायकों को ग्यापन दिया गया और मंत्रियों से मुलाकात की गई प्रियंक का गांधी से भी मुलकात करने की बाद कहीं जा रही है लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई संत विजयदास के आत्मदाह करने के बाद राजस्थान की अशोग गहलोत सरकार बैकफुट पर है आत्मदाह के बाद धरना स्थल पर जिले के बड़े अधिकारी भी पहुँचे राजस्थान के खनन मंतरी का कहना है कि संत जिन खानों को बंद करने की मांग कर रहे हैं वो सभी लीगल हैं फिर भी ठेकों को शिफ्ट करने पर विचार होगा कई देर के मान मनवल के बाद धरना खत्म हुआ सियासत भी तेज हो गई है विपक्षी दल बीजेपी के नेता और पूर्फ मुक्यमंत्री वसंद्रा राजे ने मुर्चा खोल दिया है अशुक गहलोत के खिलाफ हमलावार होकर कहा कि संत की मौत जाया नहीं जाएगी और इसके लिए सिम्मेदार गहलोत की सरकार है सीम गहलोत ने भी आननफानन में बैटक बुलाई इसके बाद मौके पर कलेक्टर पहुँचे और धरना खत्म करवाया आपको बता दे कि संत विजय दास का सन्यास से पहले मधुसूदन शर्मा नाम था और वो हरियाना के परिदाबाद जिले से थे बेटे और बहु की मौत के बाद उन्होंने सन्यास लिया था टाइमसनाव नव भारत डिजिटल ओरिजिनल्स की रिपोर्ट खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम टाइमसनाव नव भारत को यूट्यूब पर लाइब देखिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाईए